पहाड़ों में लगातार जारी बारिश के बीच दिल्ली में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। राजधानी दिल्ली में यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच चुका है। इससे यमुना नदी के आसपास वाले हिस्से में बाढ़ की आशंका बढ़ गई है। ऐसे में प्रशासन अब सतर्क हो गया है। प्रशासन ने यमुना के आसपास वाले इलाकों में मुनादी शुरू कर दी है। तो बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। पिछले साल याद कीजिए राजधानी दिल्ली में किस तरीके से बाढ़ आ गई थी, जिसके बाद इस बार प्रशासन ये कोशिश कर रहा है कि पहले से ही लोगों को अलर्ट पर रखा जाए, लेकिन अब खतरे के निशान के करीब पहुंच चुके यमुना नदी। ऐसे में अब प्रशासन के हाथ पांव फूलने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि यमुना नदी का जलस्तर हर घंटे अब लगातार बढ़ रहा है। और इन सब के बीच में दिल्ली बाढ़ नियंत्रण विभाग के अनुसार हथनी कुंड बैराज से लगातार पानी छोड़ा जा रहा है। सोमवार शाम को पांच बजे तक तेईस हजार पैंसठ क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जिसके बाद दिल्ली में यमुना नदी का जलस्तर दो सौ चार दशमलव तीन पांच मीटर मार्ग पर पहुंच गया, जबकि वार्निंग मीटर दो सौ चार दशमलव पांच मीटर है। वहीं आज रात तक यमुना का लेवल दो सौ चार दशमलव नौ मीटर तक पहुंचने का अनुमान जताया जा रहा है।
पहाड़ों में हो रही बारिश के बाद यमुना का जलस्तर बढ़ चुका है। तस्वीरें मैं आपको दिखाती हूँ। जो निचले इलाके में रहने वाले लोग हैं वो ज्यादा चिंतित हैं। आपको बताऊं कि फिलहाल अगर हम यमुना के जलस्तर की बात करें तो यहाँ पर यमुना इस वक्त दो सौ चार दशमलव तीन पाँच मीटर मार्क पर बह रही है, जबकि दो सौ चार दशमलव पाँच छह वार्निंग मार्क। और ऐसे में आज रात तक यमुना दो सौ चार दशमलव नौ का मार्क पार कर सकती है, तो चिंता यहाँ पर ज़्यादा बढ़ जाती है। जब भी यमुना का जलस्तर बढ़ता है तो जो यमुना से सटे हुए इलाके हैं वहाँ के रहने वाले लोगों को शिफ्ट किया जाता है। हमने देखा है कि उनके घरों तक पानी पहुँच जाता है। ऐसे में यहाँ पर लोगों की चिंता ज़्यादा बढ़ चुकी है। कैमरा पर्सन सुनील यादव के साथ जसप्रीत कौर, दिल्ली, News eighteen India.
भीषण बाढ़ और बारिश ने इस वक्त पहाड़ से लेकर मैदान तक तबाही मचा रखी है। राजस्थान से डराने वाली तस्वीरें सामने आई। राजस्थान में भारी बारिश से सात जिलों में हालात बिगड़ चुके हैं। राजस्थान में भीषण बाढ़ और बारिश से दो दिन के अंदर बीस लोगों की मौत हो चुकी है। जयपुर के साथ साथ पांच जिलों में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया। स्कूलों की छुट्टियां कर दी गई हैं। अगर केवल जयपुर की बात करें तो जयपुर शहर में चौबीस घंटे में चार दशमलव पांच शून्य इंच बारिश हुई है। तो राजस्थान के कई जिलों में इस वक्त बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। लगातार बारिश के बाद कल धौलपुर जिले का पार्वती बांध ओवरफ्लो हो गया, जिसके बाद बांध के चार गेट खोल दिए गए। इतना ही नहीं, बांध के गेट खुलने से निचले इलाकों में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। प्रशासन लोगों से सुरक्षित स्थानों पर जाने की अपील कर रहा है।
वहीं धौलपुर के अलावा राजस्थान के गंगापुर सिटी और सवाई माधोपुर में भी बाढ़ और बारिश ने लोगों का जनजीवन प्रभावित कर दिया है। हालात तो ये हो गए कि घरों के बाहर कई फीट तक पानी भर चुका है। सवाई माधोपुर जिले में लगातार हो रही बारिश से जिले के कुस्तला सीता माता अंडरपास पूरी तरह से जलमग्न हो गया, जहां रेलवे अंडरपास पानी से पूरा लबालब दिखाई दिया। तो वहीं बिहार की बात करें तो बाढ़ और बारिश से हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं। मुंगेर और दानापुर में गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। मुंगेर में गंगा का जलस्तर खतरे के निशान से सिर्फ इकहत्तर सेंटीमीटर नीचे है। गंगा का जलस्तर बढ़ने से कई गांव टापू में तब्दील हो चुके हैं। दानापुर के मनेर में गंगा और सोन नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। वहीं छपरा की बात करें तो गंगा और गंगा और सरयू का रौद्र रूप भी देखने को मिल रहा है। ये छपरा की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर हालात देखिए बद से बदतर होते जा रहे हैं। बिहार के कई जिलों से ऐसी तस्वीरें निकालकर सामने आई हैं जहां पर बाढ़ और बारिश ने कोहराम मचाया हुआ है। जहां पर देखिए किस तरीके से अब लोग जो है नदी पार कर किसी भी तरीके से अपना जीवन यापन करने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों के घरों में दाना पानी कुछ नहीं बचा।